हेलो, स्वागत है आपका AK classes jaipur channel पर। मेरा नाम है अजय कुमार। आज की क्लास में हम संविधान की विशेषताओं से संबंधित टॉप 35 क्वेश्चंस कवर करेंगे, जो आपके आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक और पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान किस देश का है? आंसर हो जाएगा भारत देश का है सबसे बड़ा लिखित और सर्वाधिक व्यापक संविधान। अगला क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से भारतीय संविधान कैसा है? आंसर हो जाएगा अंशतः कठोर और अंशतः लचीला, ना ज़्यादा कठोर और ना ज़्यादा लचीला भारतीय संविधान है। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत के संविधान में भारत को क्या माना गया है? तो आंसर हो जाएगा राज्यों का यूनियन। भारत के संविधान में भारत को राज्यों का यूनियन, राज्यों का संघ माना गया है। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसका क्या तात्पर्य है? आंसर हो जाएगा इसका राज्य स्तर पर कोई धर्म नहीं है। धर्मनिरपेक्ष का अर्थ क्या है कि इसका राज्य स्तर पर कोई धर्म नहीं है। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान के संदर्भ में कहा जाता है कि यह मौलिक संविधान है, वकीलों का स्वर्ग है, विकासशील संविधान है, तानाशाही संविधान है। तो आंसर हो जाएगा वकीलों का स्वर्ग है। भारतीय संविधान कैसा है? वकीलों का स्वर्ग। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो आंसर हो जाएगा इसका संविधान। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में संविधान सर्वोच्च है, मतलब सबसे ऊंचा क्या है? संविधान। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय संविधान का अभिभावक माना जाता है? तो भारतीय संविधान का अभिभावक सर्वोच्च न्यायालय को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा क्या है? आंसर हो जाएगा 18 वर्ष वयस्क मताधिकार की उम्र सीमा है। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संघीय व्यवस्था की एक विशेषता निम्न में से क्या है? आंसर हो जाएगा संविधान की सर्वोच्चता। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में संघीय शब्द की जगह किन शब्दों को स्थान दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा राज्यों का संघ। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान में कितनी सूचियां हैं? तो आंसर हो जाएगा तीन सूचियां हैं, राज्य सूची, संघ सूची और समवर्ती सूची। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत में वैध प्रभुसत्ता किसमें निहित है? आंसर हो जाएगा संविधान में। भारत में वैध प्रभुसत्ता निहित है। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान की संरचना किस प्रकार की है? तो आंसर हो जाएगा कुछ एकात्मक और कुछ कठोर प्रकार की है भारतीय संविधान की संरचना। अगला क्वेश्चन है साथियों, लिखित संविधान की अवधारणा ने सर्वप्रथम कहाँ जन्म लिया था? तो आंसर हो जाएगा अमेरिका ने में। लिखित संविधान की अवधारणा ने अभी अमेरिका में सर्वप्रथम जन्म लिया था। सबसे पुराना लिखित संविधान है अमेरिका का। अगला क्वेश्चन है साथियों, अध्यक्षात्मक शासन का उदय सर्वप्रथम किस देश में हुआ? तो आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघवाद को किसने सहकारी संघवाद कहा था? आंसर हो जाएगा जी ऑस्टिन ने भारतीय संघवाद को सहकारी संघवाद कहा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझी है? तो आंसर हो जाएगा संविधान की व्याख्या के लिए संघीय उच्चतम न्यायालय। अगला क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से किस भारत का संविधान मान्यता प्रदान करता है? आंसर हो जाएगा धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को भारत का संविधान मान्यता प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है साथियों, किस आयोग की सिफारिश पर सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किया गया? आंसर हो जाएगा ली आयोग की सिफारिश पर सिविल सेवकों की भर्ती के लिए केंद्रीय लोक सेवा आयोग गठन किया गया। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत में पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब प्रदान किया गया था? आंसर हो जाएगा भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत शासन अधिनियम 1935 को किसने गुलामी का अधिकार पत्र कहा था? आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत शासन अधिनियम को 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारतीय संविधान के किस भाग को भारत का अधिकार पत्र कहा जाता है?
आंसर हो जाएगा भाग थ्री को, भारतीय संविधान के भाग थ्री को भारत का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है साथियों, वर्तमान समय में कितने समुदायों को अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा छह समुदायों को वर्तमान समय में अल्पसंख्यक वर्ग का दर्जा प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है साथियों, राज्य का नीति निदेशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी, यह कथन किसका है? आंसर हो जाएगा के टी शाह का है यह कथन कि राज्य का नीति निदेशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा की जाएगी। अगला क्वेश्चन है साथियों, निम्न में से कौन सा पद लाभ का पद नहीं माना जाता है? आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति और मंत्री परिषद, ये सभी लाभ के पद नहीं माने जाएंगे। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत के राष्ट्रपति के पास वीटो शक्ति होती है, वीटो शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? आंसर हो जाएगा रोकना। भारत के राष्ट्रपति के पास जो वीटो शक्ति होती है उस वीटो शब्द का अर्थ है रोकना। अगला क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति को संविधान संशोधन विधेयक पर स्वीकृति देने के लिए बाध्यकारी बना दिया गया? आंसर हो जाएगा चौबीसवें संविधान संशोधन के तहत। अगला क्वेश्चन है साथियों, भारत के मूल संविधान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सहित कुल कितने न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी? आंसर हो जाएगा आठ न्यायाधीशों की। भारत के मूल संविधान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सहित आठ न्यायाधीशों की व्यवस्था की गई थी, परंतु वर्तमान में अब इकतीस न्यायाधीश हैं। कितने हैं? इकतीस। अगला क्वेश्चन है, जब भारतीय न्यायिक पद्धति में लोकहित मुकदमा लाया गया तब भारत के मुख्य न्यायमूर्ति कौन थे? आंसर हो जाएगा पी एन भगवती थे। अगला क्वेश्चन है, संविधान का कौन सा संशोधन मंत्री परिषद का आकार कुल सदस्य संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं करता है? आंसर हो जाएगा इक्यानवा संविधान संशोधन दो हज़ार तीन में हुआ था। संशोधन मंत्री परिषद का आकार कुल सदस्य संख्या के पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं करता है। ओके साथियों, आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। क्लास पसंद आई हो तो क्लास को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Thank you video पूरा देखने के लिए।